हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले technical analysis bitcoin के बारे में। तो आ, कल के लाइव में हम लोगों ने बहुत सारे डिस्कशन किए थे, ऑलमोस्ट बहुत सारे टॉपिक्स पर डिस्कस भी किया था। आपने नहीं देखा है तो डेफिनेटली जाके देखना। और माउंट गॉक्स की जो खबर थी वो फिलहाल में एक रूमर निकली है, तो उससे भी थोड़ा बच के रहें अगर आप यहाँ पे सोच के चल रहे थे। ओके, तो लास्ट वीडियोस में मैंने आपसे दो चीज़ें डिस्कस करी थी अबाउट द bitcoin, कि bitcoin के अंदर एक थोड़ा सा अपर मोमेंटम आ सकता है एंड फिर हम लोगों को वापस एक क्रैश मार्केट में देखने को मिल सकता है। जो मेरे लिए अभी का करंट लेवल है वो है twenty thousand six hundred to twenty thousand almost seven hundred, लेकिन कल मार्केट ने थोड़ा पंप नहीं किया। अगर हम लोग वन आवर के अंदर आते हैं मार्केट में, जो मैंने आपको असेंडिंग ट्रायंगल बताया था और ये वाली लाइन, तो मार्केट इसको एक्चुअल में ब्रेक नहीं कर पाई थी। और अगर इस लाइन को मैं थोड़ा और लंबा करूँ तो अब जाके मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन को ब्रीच किया है, यानी कि जो एक्सपेक्टेशन हमारी यहाँ से यहाँ से थी कि मार्केट थोड़ा ऊपर आएगा, अब फाइनली मार्केट ऊपर की तरफ यहाँ पे आ रहा है। लेकिन हमें खुश होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जस्ट एक शॉर्ट टर्म या शॉर्ट ट्रेंड मार्केट है, जिसकी वजह से अगर मार्केट यहाँ पे ऊपर आता भी है तो हमें कहीं ना कहीं करेक्शन देखने को जल्दी मिलेगा। और bitcoin में वापस जो करेक्शन लेवल्स हैं, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि वो हमें 18,900 और 17,500 यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और अगर आप ये चीज़ सोचो कि यार बुल मार्केट कब वापस देखने को मिलेगा या फिर किस केस में हम बुल मार्केट को कंसिडर करेंगे, तो बेसिकली बुल मार्केट तो नहीं, लेकिन short term up trend market की अगर बात करी जाए तो हम तभी कंसिडर कर सकते हैं जब मार्केट आपका 21,900 को ब्रीच यहाँ पे कर दे। अगर ये लेवल ब्रीच नहीं होता है तो bitcoin स्टिल करेक्शन में रहेगा, भले ही मार्केट पूरा के पूरा रिकवर क्यों ना कर जाए इस लेवल तक, तो भी मार्केट के अंदर चांसेस है कि मार्केट यहाँ से भी नीचे की तरफ गिर सकता है। तो bitcoin अभी करेक्शन के मोड में है एंड जितना भी ऊपर आता है हम शॉर्ट के अपॉर्चुनिटीज़ को ही फाइंड करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि वही यहाँ पर एक तरीके से हम लोगों को बेटर डील अभी देखने को मिल रही है, जब तक हमें कोई भी ऐसा कंफर्मेशन नहीं मिलता कि bitcoin यहाँ से वापस से अप ट्रेंड की तरफ जाने वाला है। इंडिकेटर्स की अगर हम लोग नॉर्मली बात कर लेते हैं तो वन आवर में थोड़ा सा मार्केट अभी बुलिश है, लेकिन बड़ी टाइम फ्रेम थोड़ी सी ज़्यादा वैलिड होती है। तो यहाँ पे अगर आप फोर आवर में देखें तो आपको यहाँ पर ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एक तरीके से बुलिश आप कह सकते हैं डाइवर्जेंस देखने को मिलेंगे। अब जो लोग इस डाइवर्जेंस को प्ले आउट करते हैं उनके लिए ये एक छोटा सा मोमेंटम बहुत अच्छा हो सकता है। एंड जैसे मैंने बताया कि मोमेंटम आपका थोड़ा सा ऊपर की तरफ भी आ सकता है, तो ये कंसिडर मत करो कि यहीं से मार्केट गिरेगा, ये पॉसिबल भी हो सकता है कि मार्केट इसको ब्रेक करे और यहाँ तक आ जाए और फिर यहाँ से ड्रॉप करे, क्योंकि बुलिश मोमेंटम है। अगर आप इसके अकॉर्डिंग ट्रेड करते हो बुलिश डाइवर्जन के तो इट्स वेल एंड गुड। मैं इसका कलर थोड़ा चेंज कर देता हूँ ब्लू कलर में, ताकि हम लोगों के लिए कल की वीडियो के लिए रेफरेंस की तरह यहाँ पे काम कर सकता है। हालांकि मेरा इस पैटर्न के बेस पे ट्रेड नहीं है तो आप उसको देख सकते हो। मैं सिर्फ लेवल्स के बेसिस पे देख रहा हूँ कि कौन से लेवल से हम bitcoin में शॉर्ट या लॉन्ग यहाँ पे कर सकते हैं। मैकडी के अंदर थोड़ा सा अच्छा मोमेंटम है। ईएमए को हमने बहुत टाइम से यूज़ नहीं करा था, आज कर लेते हैं। तो ईएमए में आप देख सकते हो यहाँ से पूरी तरीके से रेजिस्टेंस भरा पड़ा है, जो कि 20,200 से लेकर लगभग 21,000 फोर हंड्रेड तक है। लेकिन क्योंकि ये मेरी रिबन्स लाइक अलग अलग लेवल्स की तरह वर्क करते हैं, जैसे यहाँ पे देखेंगे तो प्राइस थोड़ा मिड तक गया, फिर ड्रॉप किया, तो चांसेस होते हैं कि मार्केट इसके हाई को टेस्ट कर ले और इसका हाई भी लगभग लगभग इसी जोन के आसपास आ रहा है जो मैं आपको प्राइस से ऑलरेडी बता चुका हूँ। और यहाँ पे क्योंकि ये मेरे पर नीचे थे तो एज अ रेजिस्टेंस एक्ट कर रहे थे, तो जब तक ब्लू लाइन के ऊपर प्राइस क्लोज नहीं करता हमें bitcoin के अंदर स्टिल करेक्शन यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। तो bitcoin के अंदर अगर अभी आप बुलिश होना चाहते हैं तो डेफिनेटली हुई है, क्योंकि अभी अभी वीकली क्लोजिंग हुई है और वीकली क्लोजिंग के लिए भी अगर हम डेली टाइम फ्रेम या कैंडल्स के अंदर आते हैं तो यहाँ पर आज की क्लोजिंग अगर इसी तरह होती है तो एक बुलिश इंगल्फिंग आपको देखने को मिलेगी, जिसका मतलब है कि शॉर्ट टर्म में मार्केट थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर सकता है और हल्के फुल्के अप ट्रेंड्स के अंदर हम लोगों को मार्केट के अंदर हल्की सी बुलिशनेस देखने को मिल सकती है, क्योंकि इनडायरेक्टली वन डे में मार्केट में बहुत ज़्यादा मतलब वॉल्यूम कम हो रहा है। तो मैंने जो एक्सपेक्टेशन लगाई है वो यही है कि इस according to the volume market सितंबर के महीने में मिड ऑफ द सितंबर एक अच्छा खासा पंप या डंप हमें दे सकता है, जिसको एनालिसिस हम आने वाले वीडियोस में कर सकते हैं जब भी हमारे पास और डेटा यहाँ पे bitcoin का अवेलेबल होने वाला है। इसी के तौर पे bitcoin की अगर डोमिनेंस की यहाँ पे बात कर ली जाए तो डोमिनेंस आप क्लियरली देख सकते हैं अभी भी उसी लेवल के ऊपर वर्क कर रही है जो कि हम लोगों ने पहले से डिस्कस किया है। वन आवर के अंदर भी अगर हम आते हैं तो डोमिनेंस बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं हुए हैं, एक साइडवेज रेंज के अंदर ही यहाँ पे ट्रेड कर रही है। और वापस से अगर अभी डोमिनेंस 40.44 को ब्रीच करती है तो bitcoin के डोमिनेंस में वापस से करेक्शन देखने को मिलेगा। इसका मतलब कि अल्ट्स के लिए थोड़ा सा बेटर मोमेंटम यहाँ पे होने वाला है। वहीं पे आते हैं अल्ट्सकॉइन की डोमिनेंस के ऊपर, तो ये अभी एक साइडवेज के अंदर आ गई है। हालांकि इसने ट्रेंड लाइन को तो रिस्पेक्ट नहीं किया था, ब्रेक कर दिया है, लेकिन अभी भी मार्केट एक साइडवेज के अंदर चल रहा है। मैं इस लाइन को अभी के लिए रिमूव कर देता हूँ शॉर्ट टर्म के लिए, और यहाँ पे हम वेट करते हैं कि किस तरीके का मोमेंटम यहाँ पे क्रिएट होने वाला है। तो क्या इसको नीचे आना है तो ये ट्वेल्व पॉइंट एट के आसपास आएगी और वहाँ पर भी अपना एक सपोर्ट एक कंसिडर कर सकती है। और इवन दैट अगर आप इसको थोड़ा बैक एंड से देखने की कोशिश करते हैं लाइक इस तरीके से, तो यहाँ पर एक ट्रेंड का सपोर्ट बन सकता है थर्टीन पॉइंट सेवनटीन के आसपास, जिसको कि मैं दोबारा से ऑब्जर्व करूँगा, क्योंकि अगर bitcoin की डोमिनेंस नीचे जा रही है और altcoin की डोमिनेंस उस टाइम पर रिफ्लेक्शन दे अलग सा, तो कहीं ना कहीं अल्ट्स के अंदर थोड़ी सी पावर देखने को मिल सकती है। यहीं पे बात करते हैं ethereum के बारे में। ethereum के अंदर भी आज रिकवरी आ चुकी है। मैं सीधे आता हूँ वन आवर के अंदर। आपको मैंने बॉटम लेवल्स ऑलरेडी बता ही दिए थे, ये वाला, और अभी के लिए जो हमारा रेजिस्टेंस था मेन वो है यहाँ पर फिफ्टीन, फिफ्टीन से लेके फिफ्टीन ट्वेंटी के बीच में। तो देखते हैं कि ethereum क्या इस लेवल को ब्रीच कर पाता है। और यहाँ पे भी आपको सेम जो पैटर्न है ब्रॉडगेज वाला वो ही बना था जिसका ब्रेकआउट देखने को मिला है। तो इसके अकॉर्डिंग तो इसका टारगेट यहाँ पे अचीव हो चुका है। हालांकि ज़रूरी नहीं है कि bitcoin, bitcoin अगर वहाँ तक नहीं गया है और ethereum थोड़ा ऊपर जाता है, ये चीज़ पॉसिबल हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर पूरा खाली एरिया पड़ा है ethereum के लिए। तो ये पॉसिबल हो सकता है बिल्कुल कि ethereum इसके ऊपर जाके अगर सपोर्ट बनाता है तो मार्केट यहाँ तक जाए और फिर क्रैश करे। तो दोनों कंसिडर हमें रखना है। यहाँ से मार्केट अगर क्रैश करता है तो भी हमें ध्यान रखना है, और अगर मार्केट यहाँ पर सपोर्ट बना के ऊपर जाता है और यहाँ से क्रैश करता है तब भी हम इसको कंसिडर करके चलेंगे, क्योंकि ethereum में हम लोगों को बुलिश होने के लिए जो लेवल चाहिएगा वो है ये वाला लेवल, जिसको कि आप कंसिडर यहाँ पे कर सकते हैं सेवनटीन सेवेंटी से लेके सेवनटीन ट्वेंटी एट के आसपास, यानी कि ऑलमोस्ट सेवनटीन थर्टी। हालांकि इस लेवल में आप छोटे छोटे ट्रेड्स ले सकते हो।
इस वाले जोन में अगर आप लेना चाहो तो 11 टू 12 परसेंट का मोमेंटम डेफिनेटली मिलेगा। लेकिन थोड़ा सा आप कंसिडर करके चलो कि क्या चीज़ें होती है, क्या क्या चीज़ें डेवलप होती हैं, क्योंकि अभी क्योंकि वीकली क्लोजिंग हुई है तो अगर हम लोग यहाँ पे भी कॉन्सेंट्रेट करें तो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं इनगल्फिंग कैंडल बनाने की ethereum भी कोशिश कर रहा है। अगर इनगल्फिंग कैंडल बनती है, थोड़ा बहुत मार्केट ऊपर जाता है तो हम फिर उसको में से रिफाइन करेंगे कि मार्केट को एक्चुअल में क्या पोजिशन यहाँ पे देखने को मिलेंगी। और अभी के हिसाब से अगर बात करी जाए तो जस्ट यहाँ पे एक लोकल सपोर्ट है, ये वाला जो मैंने आपको इसमें ग्रीन में बताया था, ये वाला ब्रेक होगा तो सेकंड जो सपोर्ट हम कंसिडर करेंगे ethereum में वो around around nineteen nine hundred to one thousand के रेंजेस के बीच में रहने वाला है। तो मैं इसको भी एक बार ग्रीन कलर में मार्क कर देता हूँ ताकि हम लोगों को थोड़ा ईजी रहे कि हाँ चलो अगर ये सपोर्ट ब्रीच होता है तो कौन से पे जाना है, कौन सा रेजिस्टेंस ब्रीच होगा तो कौन से लेवल को हम लोग ऑब्जर्व करने वाले हैं। वॉल्यूम की बात करें तो यहाँ पे डिक्लाइन हो चुकी है। ई एम रिबन को अगर आप देखने की कोशिश करते हैं, स्टिल हैवी रेजिस्टेंस है, आप देख सकते हो। डेली में जो रेजिस्टेंस है वो 1624 से यहाँ पे स्टार्ट होता है। एंड वहीं अगर फोर आवर की बात करी जाए तो फोर आवर में रेजिस्टेंस के अंदर मार्केट घुस चुका है, जिसके अकॉर्डिंग इसका भी 1633 के आसपास रेजिस्टेंस हमें फेस करने को मिल रहा है। तो थोड़ा सा मार्केट बुलिश है, आप चाहो तो यहाँ पे थोड़ी बहुत चीज़ें चेकआउट कर सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मार्केट में अगर फिर से बियरिशनेस आती है तो हम लोग को ऑब्जर्व करना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंग अपने ट्रेड को भी यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। इसी के तौर पर अगर हम बाकी altcoin में भी जाते हैं लाइक लाइट कॉइन, तो भी आप ये चीज़ ऑब्जर्व कर पाएंगे। थोड़ा सा मार्केट यहाँ पे बुलिश हुआ है, इसने तो इसका टारगेट अचीव कर लिया था, वापस से मार्केट ऊपर आया, रेजिस्टेंस स्टिल सेम रहेगा 57 टू 58 डॉलर के बीच में। यहीं पे बात कर लेते हैं हम लोग बाइनेंस कॉइन के बारे में, जो ऑलरेडी हम लोग पहले से देख चुके हैं। यहाँ पे भी आपको एक रेजिस्टेंस देखने को मिलता है। वन आवर के अकॉर्डिंग अगर आप देखने की कोशिश करेंगे, ये रेजिस्टेंस है, मैं इसको थोड़ा रिमूव कर देता हूँ क्योंकि हमारे लिए अभी के लिए ये एरिया प्ले आउट हो चुका है। मार्केट इसको ब्रीच करने की कोशिश कर रहा है, जहाँ पे कि एक ब्रॉडगेज पैटर्न इसने फॉर्म किया था। आप इसको ब्रॉडगेज ले सकते हो या लाइक अ चैनल पैटर्न की तरह यहाँ पर आप इसको ले सकते हो। और इसके ब्रेकआउट के बाद से मार्केट का मिनिमम टारगेट 286 तो है ही है यहाँ पर, लेकिन यहाँ से मार्केट थोड़ा ऊपर जा सकता है। तो मेरे लिए अभी जो रेजिस्टेंस लेवल होगा वो होगा ये पॉइंट में, जो लगभग लगभग हमारे पास है 299 टू 300 डॉलर। अगर मार्केट यहाँ जाता है, इसको ब्रीच कर लेता है, वेल एंड गुड, नहीं करता है देन हम दोबारा से शॉर्ट के ट्रेड्स देखेंगे। शॉर्ट के ट्रेड देखने की दो अपॉर्चुनिटी है, या तो मार्केट इसको फेक आउट कर दे, वापस इस लेवल के नीचे आए एंड ड्रॉप हो जाए, या फिर मार्केट इसको ऊपर की तरफ हिट करे, टेस्ट करे और फिर यहाँ से ड्रॉप करें। शॉर्ट इसलिए ही कर रहे हैं क्योंकि अभी मार्केट के अंदर बुलिश सिनेरियो नहीं मिल रहा है कुछ भी, और एक बार बुलिश सिनेरियो मिलते हैं तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा कि हाँ मार्केट में थोड़े से चेंजेस हुए हैं। ये जितने भी बुलिश अभी आप मार्केट देख पा रहे हो, यहाँ पे जो पंप आ रहे हैं या जितनी भी चीज़ें, ये जस्ट एक शॉर्ट टर्म है जो कि आप इनको relief rally के तौर पे यहाँ पे मान के चल सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं एक्सआरपी के बारे में। एक्सआरपी का ये लेवल टूट चुका है, मैंने जैसे कल की लाइव में भी बताया था, ये लेवल टूटे तो आप शॉर्ट करके बैठ सकते हो इस वाले लेवल के लिए। और यहाँ पर अभी जो हमारा रेजिस्टेंस आएगा एक्सआरपी में, वो ये पूरा जोन है। तो इस वाले जोन के ऊपर आप मार्क कर सकते हो three point, zero point three three से लेकर जीरो पॉइंट थ्री फोर के बीच में। फिलहाल मैं एक सिंगल लाइन को मार्क कर देता हूँ इस पॉइंट के आसपास, या फिर मैक्सिमम अगर आप लेना चाहो तो 0.34 ये लेवल तक आप लेके चल सकते हो कि इस तक अगर मार्केट गया और कोई भी रिएक्शन देता है तो हम शॉर्ट की पोजीशंस में फुलफिल करेंगे, नहीं तो ये एक रेजिस्टेंस ऑलरेडी है हमारे पास जहाँ पे मार्केट पॉइंट थ्री के आसपास तक यहाँ पे हमें शॉर्ट पोजीशंस दे सकता है। यहीं पे बात करते हैं डॉट के बारे में। डॉट ने पूरी तरीके से तो नीचे नहीं आया है, टेस्टिंग करी है इसने प्रॉपरली, यहाँ पे आप देख सकते हैं। एंड ये वाला टारगेट एटलीस्ट अचीव किया है, इस वाले को नहीं किया है, मार्केट ऊपर की तरफ निकला है। तो अभी के लिए हम थोड़ा सा बुलिश रहेंगे डॉट के ऊपर। और ये वाला जो लेवल था इसने 50% ही अपने लेवल्स को कंप्लीट यहाँ पे किया है। मैं इसको फिलहाल मैं रिमूव कर देता हूँ अभी के लिए तो, बट इतना ध्यान रखें कि यहाँ पर अभी ये कैंडल क्लोज होने में चालीस मिनट है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो अगर ये कैंडल इस लेवल के नीचे क्लोज हुई जो कि है सेवन पॉइंट सिक्सटीन, तो वो फेक आउट की तरह कंसिडर किया जाएगा इस तरीके से अगर कुछ होता है, और फिर वापस से शॉर्ट का ट्रेड हम लोग यहाँ पे डालने वाले हैं। लेकिन अगर ये कैंडल ऊपर क्लोज होती है चार घंटे की, तो इसका लिए जो अगला लेवल होगा हाईएस्ट वो है सेवन पॉइंट सेवन थ्री से लेकर सेवन पॉइंट एट के आसपास, जहाँ तक फिर मार्केट जाएगा और फिर वहाँ से हम लोग शॉर्ट के ट्रेड्स के अंदर फोकस करने वाले हैं। क्योंकि मार्केट कभी भी एक जैसा नहीं चलता है, मार्केट थोड़ा सा वेव के फॉर्मेट में चलता है। जैसा आप यहाँ भी देख सकते हो, मार्केट जब गिरता है उसके बाद थोड़ा सा ऊपर आता है, फिर गिरता है, फिर ऊपर आता है, फिर गिरता है। तो मार्केट का जो एक बेस स्ट्रक्चर है वो इसी तरीके से वर्क करता है। तो यहाँ पर जो मार्केट गिरा है, फिर थोड़ा ऊपर आया, फिर गिरा, फिर थोड़ा ऊपर आया, फिर गिरा, अब ये थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश करेगा और फिर यहाँ से गिरने की कोशिश यहाँ से कर सकता है। तो हमें इन्हीं लेवल्स को यहाँ पे फाइंड बेसिकली करना होता है। नेक्स्ट बात करते हैं नियो के बारे में। नियो में भी वापस से आप देख सकते हो कि अच्छी खासी रिकवरी मिली है, लेकिन वही रेजिस्टेंस अभी भी प्राइस को थोड़ा सा रोक के रख रहा है। तो मैं इसको थोड़ा रिमूव कर देता हूँ इस वाले लेवल को और देखते हैं कि यहाँ पर हमें क्या रिएक्शंस देखने को मिलते हैं। मार्केट इसको ब्रेक करके अगर स्टेबल होगा तो इस वाले लेवल तक फिर टेस्ट आउट के लिए हम वेट करेंगे, जो कि लगभग नाइन पॉइंट थ्री टू टेन के आसपास आएगा, नाइन पॉइंट नाइन थ्री सॉरी। और यहाँ पर अगर मार्केट प्रॉपरली रहता है, यहीं से अगर कोई शॉर्ट एंट्री मिलती है तो नाइन पॉइंट टू फोर से नाइन पॉइंट थ्री के बीच से हम लोग फिर शॉर्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे पिछले लेवल को देखोगे तो सपोर्ट था, अब ये रेजिस्टेंस है, फ्लिप कर गया, देन सेकंड रेजिस्टेंस से शॉर्ट करेंगे, नहीं करता है तो यहाँ से भी हम लोग फिर शॉर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सोल के बारे में। सोल का टारगेट मैंने आपको सॉरी जो रेजिस्टेंस है वो पहले ही बता रखा है, ये वाला है जिसके ऊपर अभी हम फोकस करके चल रहे हैं। बट इसके अंदर जो मेजर रेजिस्टेंस आएगा वो यहाँ पर है, जो कि 35 टू 37 के आसपास है। इसके बीच में भी ये रेजिस्टेंस है, लेकिन वो इतना ज़्यादा वैलिड होगा कि नहीं वो हमें विद टाइम ही पता पड़ेगा, क्योंकि अभी इसके अंदर भी आपको ब्रॉडगेज पैटर्न का ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। हालांकि इस पर रिट्रेसमेंट होना इंपॉर्टेंट है, प्लस यहाँ पे फेक कैंडल्स नहीं बननी चाहिए, तो ही हम इस मोमेंटम को एक प्रॉपर मूव मान सकते हैं। नहीं तो आप थोड़ा वेट करो कि मार्केट क्या करता है और किस तरीके से मोमेंटम देता है, नहीं तो फिर हम शॉर्ट के लिए यही आसपास में ही कोई ना कोई मोमेंटम फाइंड करेंगे और वहीं से फिर शॉर्ट के ट्रेड्स में जाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं कार्डेनो के बारे में। कार्डेनो ने एक डबल बॉटम बनाया है, इस वाले जोन से अगर आप कंसिडर करते हो, यहाँ से जस्ट पंपिंग है और ये रेजिस्टेंस आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, इसी को भी प्ले आउट करा जाएगा। जितना भी मार्केट ऊपर क्यों ना आ जाए या थोड़ा बहुत ऊपर जाता है तो विक्स के बाद कंसिडर कर सकते हैं या फिर हाईएस्ट लेवल ऑफ 47 48 को फिर कंसिडर यहाँ पे किया जा सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लेते हैं मैटिक के बारे में। मैटिक ने अच्छा खासा बाउंस दिया है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था मैटिक में कि ये रेंज के अंदर है, या तो ये 0.76 को तोड़ दे तो शॉर्ट करो, अगर यहाँ पे 0.84 को तोड़ता है तो लॉन्ग की तरफ जाएंगे, लेकिन इसके बीच में रहा तो ये डांस करता रहेगा रेंज के बीच में, और वही चीज़ एग्जैक्टली हुई है जहाँ पे मार्केट डिप लिया है एंड वापस से मार्केट ने इस पॉइंट पे बाउंस यहाँ पे आपको दिया है मैटिक के अंदर। तो अभी भी रेंज वैलिड है, पूरी रेंज जब तक ब्रेक नहीं होती हम कोई भी ट्रेड इसके अंदर नहीं डालेंगे, या अगर डालते भी तो इस रेंज में सपोर्ट से लॉन्ग और रेजिस्टेंस से शॉर्ट के ही बस यहाँ पे डाल सकते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं माना के बारे में। माना ने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अच्छे से हिट किया, पर इस लाइन को मैं थोड़ा नीचे कर देता हूँ, उसका रीज़न है यहाँ पे विक। लास्ट टाइम हमने इस वाली विक को कंसिडर किया था, अभी ये वाली विक बनी है, तो इसके अकॉर्डिंग देखें तो मार्केट में एक अच्छा बाउंस आया है, और क्योंकि अभी भी ब्रॉडगेज पैटर्न है तो आप ये उम्मीद कर सकते हो कि या तो जो माना है वो अपने इसी करंट रेजिस्टेंस को ही फेस करेगा, और अगर इसको ये फेस नहीं कर पाता है, यहाँ से ड्रॉप नहीं होता है, तो मार्केट ऊपर जाके फिर यहाँ से करेक्शन कर सकता है। हालांकि अभी तक बुलिशनेस इसमें कुछ भी देखने को नहीं मिल रही है माना के अंदर, और बुलिशनेस अगर इसमें चाहिए भी तो हमें एटलीस्ट ये वाला लेवल क्लियर करना बहुत इंपॉर्टेंट होगा माना में, जो कि 0.87 के आसपास है। तो मैं वेट करता हूँ इस लेवल का, प्लस हम लोग यहाँ पर भी एक रेजिस्टेंस लेवल तो मेंटेन कर ही लेते हैं, ताकि अगर कुछ भी अप डाउन यहाँ पे होते हैं तो हमें इधर से चीज़ें देखने के लिए यहाँ पे मिल जाएंगी। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग सैंड के बारे में। सैंड ने नीचे ब्रेक करा था, ऑलमोस्ट हमारे टारगेट तक तो हिट नहीं करा, लेकिन थोड़ा सा रास्ता इसने क्लियर डेफिनेटली करा हुआ है। अभी ये फिर से वही सिनेरियो अटक गया है कि आप या तो यहाँ पे रेजिस्टेंस पे मार्केट को थोड़ा चेक कर सकते हैं कि कैसे यहाँ पे बिहेव करेगा, नहीं तो फिर मार्केट के पास अपना एक सेकंड रेजिस्टेंस लेवल है और इसके बीच में या फिर उस लेवल तक अगर जाता है तो हमें एक शॉर्ट के ट्रेड्स यहाँ पे मिल जाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं, या फिर ये भी हो सकता है मार्केट अगर इसको नीचे आता है, यहाँ पर रेजिस्टेंस बनाते हैं तो यहाँ से क्लियर कट हम शॉर्ट करेंगे, और मार्केट अगर यहाँ पे सपोर्ट बनाएगा तो यहाँ से लॉन्ग करेंगे फिर इस लेवल तक, और फिर वहाँ से ऊपर की तरफ से प्लान करेंगे कि शॉर्ट कहाँ पे करना है। यहाँ पे हम शॉर्ट एकदम से नहीं करेंगे या लॉन्ग एकदम से नहीं करेंगे, पहले कंफर्मेशन का वेट करेंगे, क्योंकि कई बार प्राइस सीधे ऊपर जाने के नीचे की तरफ घुस जाता है, भले वो एक कैंडल में नहीं हो, तीन चार कैंडल्स में भी हो सकता है। तो आपको यहाँ पर एक अच्छा खासा कंफर्मेशन मार्केट में लेना चाहिए और उसके लिए यहाँ पर वेट भी करना चाहिए। अगर आप वो नहीं करते हो तो कहीं ना कहीं आप ट्रैप होते हो और उसके बाद फिर मार्केट जो है वो ऊपर या नीचे भग जाता है और आपकी पोजीशन में स्टॉप हिट यहाँ पे हो सकता है। तो इतना सा अगर आप काम कर लेते हो दैट्स वेल एंड गुड. थोड़ा सा वेट करो, आई थिंक कल तक हमें ट्रेड देखने को मिल जाएगा। आज रात में जो भी प्राइस है वो फॉर्म यहाँ पे हो जाता है, और अभी ये थर्टी फाइव मिनट बाद जब कैंडल क्लोज होगी तो आपको और अच्छे से समझ यहाँ पे चीज़ें क्लियर आ जाएंगी। तो वीडियो अपलोड होते होते आई थिंक ये टाइम तो ख़त्म हो जाएगा, नई कैंडल स्टार्ट होगी तो आप फिर डिसीजन ले पाओगे कि कहाँ पे आपको ट्रेड को एग्जीक्यूट यहाँ पे करना है। तो ये थे दोस्तों सारे के सारे कॉइन्स हम लोगों के। अब आते हैं सबसे पहले अपनी न्यूज़ के ऊपर। सबसे पहले यहाँ पे न्यूज़ आ रही है दुबई की तरफ से। दुबई के अंदर crypto को लेके रूल्स एंड रेगुलेशंस तो आ ही गए थे पहले से, लेकिन अब यहाँ पे कुछ रूल्स यहाँ पे निकाले गए हैं जहाँ पे कि प्रोटेक्ट किया जा सकता है इन्वेस्टर को बेटर तरीके से।
और ये जो रूल्स होंगे बहुत सारी जगह एप्लीकेबल होंगे। तो नॉर्मली आप मानोगे जो वर्चुअल असेट रेगुलेटरी अथॉरिटी है यानी कि VARA दुबई के अंदर, उन्होंने यहाँ पे और ज़्यादा क्लियरिटी और ट्रांसपेरेंट रूल्स यहाँ पे शेयर करे हैं, जिससे कि हेल्प होगी जो भी गाइडलाइंस होंगी मार्केटिंग करने के लिए, crypto प्रोजेक्ट को कैसे मार्केट किया जाएगा, कैसे एडवर्टाइजमेंट किया जाएगा और वर्चुअल करेंसी को प्रमोट करने का तरीका क्या होगा, इन सभी चीज़ों के ऊपर। प्लस जो गाइडलाइन है वो मैंने जैसे बताया कि ये आपको वर्चुअल डिजिटल असेट्स के ऊपर देखने को मिलेंगी। तो दुबई में जो इतने भी मीडिया प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, चैनल्स हैं, जो भी टारगेट करते हैं दुबई मार्केट को, उनके लिए ये स्पेशल तौर पे यहाँ पे होने वाला है। प्लस उन लोगों को यहाँ पे एमवीपी लाइसेंस यहाँ पे लेना होगा और ये लाइसेंस अगर ले लेते हैं तो मास इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे फिर गैदर कर सकते हैं। तो अच्छा है, थोड़े से रूल्स अगर क्लियर रहते हैं तो आ, सभी के लिए ईजी हो जाता है कि कैसे करना है। इंडिया में तो अभी बीच में जब ये एक्सचेंजेस बहुत ज़्यादा प्रमोशन कर रहे थे, उसके बाद बस गवर्नमेंट ने, सॉरी कोर्ट ने वो एक लाइन डलवा दी कि आप ये डाल दो, और उसके बाद से तो फिर सारी चीज़ें ठंडी यहाँ पे पड़ गई, ना तो कोई रूल्स ढंग से बने, बस टैक्सेशन आ गया। और टैक्सेशन को तो वैसे भी सभी लोग भूल गए कि crypto पे थर्टी परसेंट टैक्स भी यहाँ पे लग चुका है। अगली दोस्तों खबर आई स्टॉक मार्केट की तरफ से। हम सोचते हैं यार कि crypto मार्केट कितना वॉलेटाइल है, लेकिन आज एग्जांपल देख लो कि पूरे crypto मार्केट में जितना पैसा था ना, उतना तो us market एक दिन में लूज़ कर चुका है। तो अब आप किसको वॉलेटाइल बोलोगे, bitcoin वाले मार्केट को या मतलब crypto वाले मार्केट को या फिर यूएस मार्केट को? आप सभी को पता होगा कि जो फेड के चेयरमैन है, आ, क्या नाम है इनका, जेरोमी पॉवेल, इन्होंने बेसिकली स्पीच दी थी, मैंने आपको कवर भी करी थी लास्ट वीडियो के अंदर कि जो इन्फ्लेशन है, क्योंकि अमेरिका में बहुत ज़्यादा बढ़ गया था लगभग एट नाइन परसेंट, तो उसको ये चाहते हैं कि दो परसेंट पे वापस लेके आप दो परसेंट पे कैसे लाओगे, तो इंटरेस्ट रेट हाइक करना पड़ेगा, मार्केट में जितनी लिक्विडिटी है उसको ग्रैब करना पड़ेगा। तो उस लिक्विडिटी को ग्रैब करने के लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे ताकि लोग कम पैसा लेंगे, कम मार्केट में यूज़ होगा, तो कहीं ना कहीं जो डिमांड सप्लाई है वो इक्वलाइज यहाँ पे हो जाएगी। अभी क्योंकि वो एट परसेंट पे और एट परसेंट से टू परसेंट पे आना मतलब एक बहुत हैवी ड्यूटी जॉब है। इसका मतलब हमें ये चीज़ समझ आ रही है कि आने वाले अगले छः महीने तक इंटरेस्ट रेट हाइक होंगे। अब ये इंटरेस्ट रेट किस परसेंट से हाइक होंगे ये हमें पता नहीं, क्योंकि वो सारा हर मंथ के डेटा के ऊपर डिपेंड करेगा। जैसे पिछली बार पॉइंट सेवेंटी फाइव बेसिस हुआ, पॉइंट फिफ्टी बेसिस हुआ, हालांकि अभी तक हंड्रेड बेसिस पॉइंट तो उन्होंने कभी बढ़ाए नहीं है, लेकिन अगर इनको ऐसा लगता है इन बीच में कि नहीं हमें ज़रूरत है तो ये हंड्रेड बेसिस पॉइंट तक भी इंक्रीमेंट यहाँ पे कर सकते हैं। अब ये आई थिंक हो सकता है जो मैंने आपको लास्ट टाइम भी चार्ट दिखाया था, अगर आप लोगों ने मेरे पुराने वीडियोस देखे हैं तो उसमें हम लोग ऐसे कुछ चार्ट के बारे में बात कर रहे थे जहाँ पे बेसिस पॉइंट जो है वो बेसिकली बताए गए थे। तो आप ये मान के चलो कि अभी जनवरी तक तो ये बेसिस पॉइंट बढ़ना है, और बेसिस पॉइंट बढ़ने का मतलब है कि मार्केट में पैसा नहीं आएगा, उल्टा लोग कम ही पैसा स्पेंड करेंगे मार्केट के अंदर, तो कहीं ना कहीं मार्केट या तो साइडवेज या नेगेटिव फॉर्म के अंदर रह सकते हैं। और इसी का असर यहाँ पे हमें यूएस मार्केट पे भी देखने को मिला है, जहाँ पे one point two five trillion dollars एक ही दिन में वाइप आउट यहाँ पे हो चुके हैं। तो अगली बार से अगर कोई बोले कि crypto वॉलेटाइल है तो दिखा देना ये डेटा हमारा क्या जाता है। आइए दोस्तों वापस एक खबर आ रही है दुबई की तरफ से। दुबई की बेसिकली कंपनी है वर्च्यू जोन, इन्होंने यहाँ पे पार्टनरशिप कर ली है बाइनेंस के साथ।
और जो पूरा यूएई है, सॉरी दुबई नहीं, यूएई के अंदर ये अपनी crypto एडॉप्शंस को यहाँ पे पुश कर रहे हैं। तो बेसिकली बाइनेंस के आपको पता होगा बाइनेंस पे करके एक सर्विस है जिसमें कि आप किसी से पेमेंट ले सकते हो, दे सकते हो, उसको इन्होंने इंटीग्रेट किया है। और सबसे अच्छी बात है कि कॉर्पोरेट और बिजनेसेस को यूएई, यूएई का मतलब है यूनाइटेड अरब अमीरात, जिसमें सात अमीरात आते हैं, दुबई उनमें से एक है। तो यहाँ पर उनके अंदर ये सर्विसेज देने वाले हैं। और इन्होंने बताया कि जो crypto है वो हेल्प करेगा हमारे बिजनेस को यहाँ पर पेमेंट मेथड के लिए और कहीं ना कहीं एक्सपांड करने के लिए, जो कि अच्छी बात है। तो अब यहाँ पे सीजी कह सकते हैं हो हबीबी। <laughs> चलिए नेक्स्ट जो खबर आ रही है वो आ रही है इंडिया की तरफ से। इंडिया में थोड़े दिन पहले अभी यहाँ पे कॉन्फ्रेंस हुई थी बेंगलोर के अंदर, जो कि वेब थ्री के ऊपर थी एंड इसको ऑर्गेनाइज किया था कॉइन डी सी एक्स ने। आ, मेरा वाला अगर आपने व्लॉग नहीं देखा तो जाके देख सकते हो, कॉइन डी सी एक्स का मैंने डाला था। इस वाले इवेंट में तो नहीं बुलाया तो कोई बात नहीं, नहीं तो आप लोगों के लिए बहुत सारी चीज़ें मैं डेफिनेटली कवर करता। अपन ने सारी सेटिंग यहाँ पे कर रखी है। लेकिन बात करें कि इसके अंदर क्या-क्या हुआ तो वेब थ्री का venture capitalist and web three के ऊपर ही मोस्टली बात हुई कि आगे फ्यूचर में क्या बनने वाला है, क्या-क्या चीज़ें होंगी और यहाँ पे क्या जो बुल मार्केट आएगा उसमें हमें क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलने वाली हैं। हालांकि सारे टॉपिक तो मेरे पास नहीं है, लेकिन अगर इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग देखें तो प्ले टू अर्न जो गेम्स हैं उनके ऊपर बात हुई है, वेब टू में जो अभी करंट डेवलपमेंट फेजेस में चैलेंजेस आ रहे हैं उसके ऊपर बात हुई है, इंगेजमेंट है, नॉन फंजिबल टोकन और हैकेथॉन के बारे में बात हुई है। अगर आगे किसी इवेंट में बुलाते हैं या कुछ होता है तो डेफिनेटली मैं वहाँ के टॉपिक्स को कवर करूँगा, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे वो आप तक पहुँचाऊँगा, क्योंकि हर कोई तो यहाँ इनके पास जा नहीं पाता है। आई थिंक कोई ना कोई फीस रहती है शायद इन इवेंट्स की इसके अंदर जाने के लिए, तो वहाँ के टॉपिक्स आपके पास पहुँच ज़रूर जाएंगे अगर मैं किसी भी इवेंट में इन फ्यूचर जाता हूँ तो। इसके बाद बात करें तो वेब थ्री जो है वो आ, इनका कहना है कि अगले पाँच से दस साल में और ज़्यादा यूनिकॉर्न्स पैदा करेगा, और ये बात सही भी है क्योंकि crypto का एमर्जिंग मार्केट है, तो जितने ज़्यादा अभी प्रोजेक्ट्स आएंगे, जितना ज़्यादा वो करेंगे, उनमें छटते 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 कुछ ना कुछ यूनिकॉर्न्स प्रोजेक्ट डेफिनेटली इसमें से निकलने वाले हैं। ऑलरेडी इंडिया के अंदर बहुत सारे यूनिकॉर्न्स अब आते जा रहे हैं और crypto एक अच्छा खासा जहाँ पे आई थिंक दो या तीन कंपनीज ने शायद यूनिकॉर्न का अचीवमेंट ले लिया है। हालांकि प्रॉफिट के बेसिस पे नहीं है, ये इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे, प्रॉफिट के बेसिस पे तो मुझे नहीं लगता कि अभी किसी भी आ, उसने अपने लिए यहाँ पे बना होगा, क्योंकि लास्ट टाइम एफ टी एक्स ने जो अपने आप को प्रॉफिट फिगर्स दिखाए थे, भले उसकी ग्रोथ वन थाउजेंड परसेंट थी लेकिन प्रॉफिट था थ्री थ्री फाइव मिलियन के आसपास समथिंग कुछ। तो अगर आपको यूनिकॉर्न बनना है तो आई थिंक एक बिलियन के ऊपर चाहिए होता है, तो वो प्रॉफिट लेवल्स तो अभी हमें देखने को नहीं मिल रहे। लेकिन हाँ, जो फॉरेन इंस्टीट्यूशन है उन्होंने जो इन्वेस्टमेंट किया है उससे कंपनीज एक यूनिकॉर्न की कैटेगरी में ज़रूर यहाँ पे फॉल कर जाती हैं। प्लस सबसे अच्छी बात है कि जो एंजल इन्वेस्टर है बालाजी श्रीनिवास, जो कि सीटीओ है कॉइनबेस के, वो भी यहाँ पे आए थे, लेकिन उन्होंने आ, मतलब वीडियो कॉलिंग के थ्रू इसको यहाँ पे ज्वाइन किया था। यहाँ पे ऑन चेन कंसेंसस उन सभी के बारे में बात करी गई। प्लस यहाँ पे जो ट्राइबल सीईओ हैं जिनका नाम है पैरन लेथी, उनका कहना है कि जो अभी की एप्लीकेशन बेसिकली बिल्ट हो रही है उसमें सिक्सटी फोर परसेंट एप्लीकेशन पॉलीगन पे हो रही है, थर्टी फाइव परसेंट ethereum पे और सेवनटीन परसेंट सोलाना पे, मतलब तीन चेन अभी कहीं ना कहीं अच्छी तरीके से वर्क यहाँ पे कर रही हैं। तो यही सारी चीज़ें थी मोटी मोटी जो कि हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। लेकिन देखते हैं कि अगर इसकी कुछ क्लिप्स मिलती हैं या फिर कुछ और डिटेल्स मिलती हैं तो आपके साथ शेयर करते हैं, ताकि आने वाले फ्यूचर में जो चीज़ अब आने वाली है उसके लिए भी आप यहाँ पे अपडेटेड रह सकें। आज की दोस्तों आखिरी खबर आ रही है कंपाउंड की तरफ से।
एक ऐसा प्रोजेक्ट जिसको हमने बहुत बार देखा, 2018 से ये प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश है और कंपाउंड अब अपना थर्ड वर्जन यहाँ पे लॉन्च करने वाला है। यूनिस्वैप अपना ऑलरेडी वर्जन थ्री लॉन्च कर चुका था, अब उसके बाद कंपाउंड भी आ चुका है, जहाँ पे ये लोग डीफाई में और ज़्यादा प्रायोनियर बनना चाहते हैं। और इसमें अब यहाँ पे ये लोग जिस चीज़ पे फोकस कर रहे हैं वो है यहाँ पे सिक्योरिटी, इफिशियंसी और यूज़र एक्सपीरियंस, जो मेरे हिसाब से अच्छा है। अगर ऐसा करते तो लूना जैसी हालत ना हो, जो भी यूज़र्स है वो प्रॉपरली काम कर पाएँ। तो कंपाउंड थ्री में बेसिकली अठारह अगस्त को यहाँ पे हुआ था, आप कह सकते हैं कि इसको सबमिट किया था और इसमें हंड्रेड परसेंट अप्रूवल भी मिल गया, यानी गवर्नेंस मॉडल जिसे हम डाओ मॉडल भी यहाँ पे कहते हैं, उस चीज़ के अंदर। अब ये बेसिकली ऑन चेन, जब ये स्टार्टिंग में आए थे 2018 में, तो ये ऑन चेन का कॉन्सेप्ट लाए थे, जहाँ पे आप बोरो कर सकते हो, लैंड कर सकते हो। 2019 में इन्होंने वर्जन टू लॉन्च किया था, जहाँ पे लिक्विड टोकनाइज कोलेट्रल लेकर आए थे, जिसका नाम था सी टोकन। आप सी टोकन के अंदर उसको कन्वर्ट कर पाते थे और कम्युनिटी गवर्नेंस भी हमें देखने को मिलता था। लेकिन इसके बाद जब इनका सेकंड वर्जन आया था तो वहाँ पे पूल्ड रिस्क मॉडल जो है उसको भी इंट्रोड्यूस करा गया। साथ ही साथ अभी का जो लेटेस्ट मॉडल है जो कि इसका थर्ड मॉडल आ रहा है, वहाँ पे सी टोकन को हटा दिया, लेकिन जो प्रॉपर्टी है आपकी कोलेट्रल करने की, बाय सेल करने की, वो यहाँ पे सेम रखी गई है। तो आप सिंगल एसेट बोरो यहाँ पे कर सकते हो। इसका मतलब कि अगर आप U S D C borrow करना चाहते हो तो ethereum, W B T C, link, uni comp के थ्रू आप यहाँ पे इन सभी चीज़ों को ले सकते हैं। प्लस सबसे अच्छी बात है कि वर्जन थ्री जो है यूनिस्वैप का, उसके अंदर जो फंक्शन यहाँ पे डाले गए थे जिसका नाम है लाइसेंसिंग, वो बेसिकली अब इन्होंने भी यहाँ पे एक्वायर कर दी, जिसका नाम है बिजनेस सोर्स लाइसेंस। तो इसका मतलब है कि इन्होंने कहीं ना कहीं अपने आप की जो फोक होने की एबिलिटी है उसको यहाँ पे लिमिटेड कर दिया, जिससे कि कोई भी इनके ओपन सोर्स कोड को फोक ना कर पाए बिना गवर्नेंस अप्रूवल के, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि अगर आप एक ही प्रोटोकॉल को फोक कर करके नए प्रोटोकॉल्स बनाते जाओगे तो कोई सेंस उसका बनता नहीं है और कहीं ना कहीं मेजर जो अच्छा प्रोजेक्ट है उसके ऊपर इसका इफेक्ट पड़ता है। कंपाउंड एक अच्छा प्रोजेक्ट है जिसको हम बहुत टाइम से देख रहे हैं, ऑलमोस्ट कितना हो गया अब तो चार साल के आसपास यहाँ पे होने वाले हैं। तो देखते हैं कि इस वाले बुल मार्केट में कंपाउंड कैसे परफॉर्मेंस देता है और हमें इस चीज़ में क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलेंगी। कंपाउंड से मुझे याद आया कि जो डॉलर इंडेक्स है ज़रा उसको पे भी एक नज़र मार लें, क्योंकि कहीं ना कहीं डॉलर ने रिसेंट टाइम में प्राइसेस बढ़ाए हैं। तो डॉलर प्राइस आप देखोगे तो नए ऑल टाइम हाई पे पहुंच गया था एक सौ नौ और ये अभी भी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बुलिश है, तो इसको इग्नोर तो नहीं किया जा सकता कि इसकी बुलिशनेस खत्म हुई है। भले ये शॉर्ट टर्म में थोड़ा करेक्शन ले लें वन ज़ीरो फाइव के आसपास, लेकिन कहीं ना कहीं वन ट्वेंटी के आसपास जाने की उम्मीद अभी भी है इसके अंदर। तो यहाँ पर अगर आप कंसिडर करते हो तो ये हमारी एक ट्रेंड लाइन है जिसको कि डॉलर बेसिकली भी होल्ड करके बैठा है और इस वाली लाइन से अगर वापस बाउंस मिलता है इन फ्यूचर, इसको भी ब्लू कलर कर देते हैं, तो डॉलर इंडेक्स स्टिल 120, 121 के टारगेट को अचीव कर सकता है। तो हो सकता है कि बाकी मार्केट्स में हमें थोड़ा सी गिरावट देखने को मिले और इसका असर कहीं ना कहीं इंटरेस्ट रेट, बहुत सारी चीज़ें जो कि हमें देखने को मिला है। तो थोड़ा सा फोकस इस पर करते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिल पाती हैं। I hope दोस्तों वीडियो सभी को यहाँ पे पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक आपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो तुरंत जाए शेयर करें ताकि वो लोग भी क्रिप्टो मार्केट से अपडेटेड रह सकें। और अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तो तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में दिए गए नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर, ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे आप पा सकें। तो मैं मिलता हूँ आपसे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.